हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल को लेकर कुछ जरूरी अपडेट है। Kenya फ्लाइट को लेकर कुछ अपडेट है, इसके अलावा Singapore फ्लाइट को लेकर कुछ अपडेट है। साथ में स्पाइस जेट ने कुछ नई फ्लाइट का ऐलान किया है, वो मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा अभी सऊदी अरब का टिकट क्या है, रियाद का, दम्माम का, मुंबई एयरपोर्ट से, और इसके अलावा कि क्या आज की तारीख में अब Vande Bharat Mission के तहत जो फ्लाइट ऑपरेट हो रही है उनको बंद करने का वक्त आ चुका है, इस पर मैं बात करूंगा। लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी अपील है, अगर आप फ्लाइट और ट्रेवल की खबरों से लगातार जुड़े रहना चाहते हैं, खासतौर पर India, Saudi, Kuwait, Qatar, Bahrain, Oman, Dubai, तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, जिससे जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो पहली अपडेट Kenya फ्लाइट को लेकर। Kenya की national airlines company Kenya Airways ने इंडिया के लिए अपनी फ्लाइट सेवाएं फिर एक बार बहाल कर दी है। कोविड 19 की जो दूसरी लहर आई थी उसके बाद फ्लाइट बंद कर दी गई थी। 30 अप्रैल से Kenya एयरवेज ने अपनी फ्लाइट को इंडिया के लिए सस्पेंड कर दिया था, लेकिन कल 16 सितंबर से फ्लाइट पुनः बहाल कर दी गई है। ये फ्लाइट नियमित तौर पर ऑपरेट होंगी, हफ्ते में 3 दिन ऑपरेट होंगी Kenya एयरवेज की फ्लाइट। Kenya के नैरोबी एयरपोर्ट से मुंबई एयरपोर्ट के लिए ये फ्लाइटें ऑपरेट होंगी। कल 16 सितंबर को जो पहली फ्लाइट आई है वो Kenya के नैरोबी एयरपोर्ट से सुबह 7 बजे फ्लाइट ने उड़ान भरी है और इंडिया के समय के हिसाब से शाम को तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर यह फ्लाइट मुंबई एयरपोर्ट पर पहुंची है। तो ये एक अच्छी खबर है कि फ्लाइटें धीरे धीरे बहाल हो रही हैं और Kenya एयरवेज ने भी 30 अप्रैल के बाद अपनी फ्लाइट फिर बहाल कर दी है कल 16 सितंबर से। तो जो भी लोग Kenya से इधर ट्रेवल करना चाहते हैं तो Kenya एयरवेज पर भी आप ट्रेवल कर सकते हैं इंडिया के लिए। अगली अपडेट india Singapore flight को लेकर। तो इंडिया और सिंगापुर के दरमियान फ्लाइट सेवाएं बढ़ने जा रही हैं, ये जानकारी एयर इंडिया की तरफ से दी गई है। एयर इंडिया ने जानकारी दी है कि इंडिया और सिंगापुर के दरमियान एक्स्ट्रा फ्लाइटें ऑपरेट की जाएंगी 23 सितंबर, 26 सितंबर और 30 सितंबर को। तो जो भी लोग सिंगापुर से इंडिया के लिए ट्रेवल करना चाहते हैं उनके लिए एयर इंडिया ने अपनी फ्लाइट सेवाओं को बढ़ा दिया है 23 सितंबर, 26 सितंबर और 30 सितंबर को। तो ये एयर इंडिया की तरफ से जानकारी दी गई है इंडिया और सिंगापुर के दरमियान फ्लाइट को लेकर। अगली अपडेट Vande Bharat Mission के तहत जो फ्लाइट ऑपरेट हो रही है उसको लेकर है। तो टाइम्स ऑफ ओमान में एक आर्टिकल छापा गया है जो लिखा है राहुल दास ने। राहुल दास ने लिखा है कि मार्च 2020 में जब लॉकडाउन लगा था इंडिया में, उसके बाद जो नॉर्मल फ्लाइटें थी उसको बंद कर दी गई और एयर बबल एग्रीमेंट के तहत और Vande Bharat Mission के तहत फ्लाइटें ऑपरेट हो रही हैं और 18 महीने बीत चुके हैं और 18 महीने के बाद भी अभी भी Vande Bharat Mission के तहत फ्लाइटें ऑपरेट हो रही हैं। तो क्यों ना अब ये जो फ्लाइटें ऑपरेट हो रही हैं Vande Bharat Mission के तहत, इसको आ, क्या अब बंद नहीं किया जा सकता? क्या इंडिया अब जो पाबंदी लगाए हुई है फ्लाइट पर, जो नॉर्मल फ्लाइटें बंद है इंडिया में 30 सितंबर तक जो पाबंदी लग, लगा दी गई है, क्या उसको अब हटाने का समय नहीं आ गया है? क्योंकि जो Vande Bharat Mission के तहत फ्लाइटें चल रही हैं उसका मकसद था कि जो भारतीय फंसे हुए हैं विदेशों में उनको वापस लाया जा सके। तो क्या अब 17-18 महीने के बाद ये इसकी ज़रूरत है? क्यों ना भारत सरकार जो अपने बॉर्डर है, जो नॉर्मल फ्लाइट पर जो पाबंदी है उसको हटा दे और जो कम दाम में ट्रेवल करना चाहते हैं, सस्ते दाम में ट्रेवल करना चाहते हैं, जब ये पाबंदी हट जाएगी तो बहुत सारे फ्लाइट के ऑप्शन अवेलेबल हो जाएंगे और सस्ते दाम में भी लोग ट्रेवल कर सकेंगे। तो ये राहुल दास की तरफ से आर्टिकल छापा गया है, राहुल दास ने इस आर्टिकल को लिखा है और ये आर्टिकल छापा गया है टाइम्स ऑफ ओमान में। बहरहाल उन्होंने ये भी लिखा है कि जो नए सिविल एविएशन मिनिस्टर है ज्योतिरादित्य सिंधिया, क्या वो हरदीप सिंह पुरी के नक्शे कदम पर चलेंगे या उससे हटकर चलेंगे, क्योंकि 30 सितंबर तक भारत ने नॉर्मल फ्लाइट पर पाबंदी लगा रखी है, जिसकी वजह से 28 देशों के साथ में अभी एयर बबल एग्रीमेंट के तहत फ्लाइटें चल रही हैं और Vande Bharat Mission के तहत फ्लाइटें ऑपरेट हो रही हैं और साथ में स्पेशल अरेंजमेंट के तहत जिन फ्लाइटों को परमिशन दी हुई है डीजीसीए ने, वो फ्लाइटें ऑपरेट हो रही हैं। तो एक बार जब भारत जो नॉर्मल फ्लाइटों पर पाबंदी लगी हुई है तीस सितंबर तक, जब उसको हटा लेगा तो बहुत सारे फ्लाइट के ऑप्शन अवेलेबल हो जाएंगे लोगों को ट्रेवल करने के लिए और लोग कम दाम में भी ट्रेवल कर सकेंगे। तो ये राहुल दास की तरफ से आर्टिकल लिखा गया। बहरहाल देखना होगा कि जब तीस सितंबर नज़दीक आएगी तो क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस पाबंदी को आगे बढ़ाएगी या अब इस पाबंदी को समाप्त कर दिया जाएगा। बहरहाल ये देखने वाली बात होगी।
चलिए दोस्तों, अब चेक कर लेते हैं कि इंडिया से डायरेक्ट सऊदी अरब के लिए अभी टिकट के दाम क्या हैं, उसका प्राइस क्या है। तो चलिए मैं चेक करके आपको दिखा देता हूं कि अभी टिकट का फेयर क्या है, उसका दाम क्या है। तो मुंबई से दम्माम के लिए मैं पहले चेक करता हूँ, तेईस सितंबर में चेक करता हूँ कि अभी तेईस सितंबर में मुंबई से दम्माम के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट का दाम क्या है। तो ये एयर इंडिया की फ़्लाइट आ रही है, डायरेक्ट है मुंबई से। इसका जो फेयर आ रहा है वो आ रहा है बीस हज़ार तीन सौ पंद्रह रुपये। ये डायरेक्ट फ़्लाइट होगी, आ, रात में आठ बजकर पच्चीस मिनट की फ़्लाइट है, दम्माम पहुंचेंगे रात में नौ बजकर चालीस मिनट पर सऊदी समय के हिसाब से। तो ये जो दम्माम का भी फेयर आ रहा है, आप देख रहे होंगे अपने स्क्रीन पर, एयर इंडिया की फ़्लाइट है, डायरेक्ट फ़्लाइट है ये। तो जो लोग सऊदी अरब से वैक्सीन की दोनों डोज लगवाकर छुट्टी पर आए हुए हैं, अगर वो मुंबई से दम्माम के लिए डायरेक्ट ट्रेवल करना चाहते हैं तो वो बीस हज़ार तीन सौ पंद्रह रुपये में टिकट लेकर ट्रेवल कर सकते हैं। अगर रियाद आप ट्रेवल करना चाहते हैं तो मैं रियाद का भी चेक कर लेता हूँ। चलिए Riyadh, R U H Riyadh, Riyadh में चेक कर लेता हूँ। इसको मैं इक्कीस सितंबर में देख रहा हूँ कि अभी क्या है फ़्लाइट का दाम मुंबई से रियाद के लिए। चलिए मैं इसको भी सर्च कर लेता हूँ। तो अभी जो ये भी बिल्कुल सेम है, कोई फ़र्क नहीं है इसमें। दम्माम और रियाद का फेयर अभी सेम है। सुबह छः बजकर छः बजे की फ़्लाइट है ये और सात बजकर चालीस मिनट पर ये रियाद पहुंचेगी। चार घंटे दस मिनट की फ़्लाइट है, नॉन स्टॉप फ़्लाइट है ये, एयर इंडिया की फ़्लाइट है। तो जो भी लोग ट्रेवल करना चाहते हैं डायरेक्ट, जो लोग वैक्सीन के दोनों डोज सऊदी अरब से लगवा कर आए हैं, वो एयर इंडिया की फ़्लाइट से मुंबई से रियाद के लिए ट्रेवल कर सकते हैं या दम्माम के लिए ट्रेवल कर सकते हैं।
तो बहरहाल ये कुछ अपडेट थे फ्लाइट और ट्रेवल को लेकर। आगे दोस्तों कोई और अपडेट होगी फ्लाइट और ट्रेवल को लेकर, खासतौर पर India, Saudi, Kuwait, Qatar, Bahrain, Oman, Dubai, तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।